बच्चे आने वाले कल की उम्मीद होते हैं। यदि नींव मजबूत हो तो इमारत भी मजबूती से खड़ी होती है। ठीक इसी तरह बच्चे किसी भी देश की नींव होते हैं। इनके हित में खड़े होना, इनके अधिकारों की रक्षा करना हर एक सफल नागरिक का फ़र्ज़ है। कोई भी नहीं चाहेगा कि उसके देश का भविष्य अंधेरे में हो। इसलिए हम सबका व्यक्तिगत तौर पर यह फ़र्ज़ है कि जब भी हम ऐसी किसी स्थिति में हों तो देश के भविष्य यानी बच्चों के अधिकारों को पहल दें। बात करते हैं ऐसी संस्था की जिन्होंने बाल विकास और अधिकारों के लिए बहुत सारे हितकारी कार्य किए हैं। बहुत सारे बच्चों को पारिवारिक मजबूरी और समय से पहले जिम्मेवारियों के बोझ के कारण छोटी सी उम्र में ही मजदूरी करनी पड़ती है, जिसके कारण शिक्षा तो दूर, वह अपने मौलिक अधिकारों से भी वंचित रह जाते हैं। बाल मजदूरी को जड़ से ख़त्म करके व शिक्षा को पहल देने की जागरूकता का जिम्मा उठाया मानवता हितकारी संस्था DeraSachaSauda ने। बाल मजदूरी जैसे अभिशाप के खिलाफ जागरूकता रैलियां निकालना, पिछड़े इलाकों की जनसंख्या को शिक्षा के प्रति जागरूक करना, बड़े-बड़े शिक्षा संस्थानों की स्थापना कर शिक्षा को बढ़ावा देना और तो और गरीब बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करवाना जैसे महान कार्य बहुत सालों से करती आ रही है यह संस्था। बहुत से ऐसे लोग जो गरीबी की मार के कारण अपने बच्चों को अच्छा खाना, कपड़े, रहने के लिए छत मुहैया नहीं करवा पाते, उनको निःशुल्क मकान बना कर देना, हर महीने का राशन देना, तन ढकने के लिए कपड़े देना जैसे महान कार्यों में जुटे हुए हैं DeraSachaSauda के करोड़ों अनुयायी, ताकि ऐसे बच्चों के विकास में कोई असुविधा ना हो। इन करोड़ों लोगों का मार्गदर्शन करते हैं महान संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान, जिन्होंने अनगिनत लोगों को इंसानियत का पाठ पढ़ाया और मानवता की राह पर चलाया। चलिए इनसे प्रेरणा लेकर हम भी अपना कदम इस मा कल्याणकारी कार्य की तरफ बढ़ाएं और बच्चों के हित के लिए आगे आएं।